नमस्कार, welcome to our Nageen digital learning channel में आपका स्वागत। आज मैं आपके लिए रुचिरा भाग एक की कक्षा छः के एकादश पाठ लेकर आई हूँ, जिसका नाम है दशमे त्वम असि। दशमे त्वम असि का मतलब है दसवीं तुम हो। तो इस पार्ट में मैं बता दूं आपको इसकी समरी कि इस पार्ट में क्या होता है। तो दस बच्चे होते हैं, वो एक साथ नदी पर तैरने के लिए जाते हैं। तो तैरने के लिए जाते हैं तो दस के दस बच्चे बाहर तैर कर बाहर आ जाते हैं। जो उनमें से, उन बच्चों में सबका हेड होता है, वो कहता है कि बच्चों काउंट करो कितने हैं, कि हम दस के दस हैं। तो एक बच्चा काउंट करता है तो एक दो तीन चार ऐसे करके वो कहता है नौ है। फिर दूसरा बच्चा काउंट करता है, उसको कहता है कि तुम गिनो, तो वो भी कहता है कि हम नौ हैं। तीसरा काउंट करता है तो वो भी कहता है नौ है। तो इतने में एक मुसाफिर वहाँ से जा रहा होता है, उसको वो देखता है भाई क्या हो गया, वो उनसे पूछते है क्या हो गया। वो कहता है कि हम दस बच्चे आए थे न तैरने गए, उनमें से एक डूब गया, तो हम नौ हैं। तो वो काउंट करता है, वो तो कहता है तुम तो दस हो। कहते कैसे दस हैं, हम काउंट कर रहे हैं तो नौ आ रहे हैं। तो कह रहे हैं दसवीं तुम ही हो। तो इस पाठ का नाम उसी कहानी उसी पे आधारित है कि दसवीं तुम ही हो। चलो देखते हैं अब आगे। एकदा दश बालका स्नानाय नदीम अगच्छन्। एकदा एक बार, दश दस, बालिकाः बाल बालक, स्नानाय स्नान के लिए, नदीम नदी पर, अगच्छन् आ गए। एक बार दस बालक नदी पर स्नान करने के लिए आए। ते नदी जले चिरम स्नानम अकुर्वन्। ते उन्होंने नदी जले नदी के जल में, चिरम चिरम होता है बहुत देर तक, स्नानम स्नान, अकुर्वन् किया। उन्होंने नदी के जल में बहुत देर तक स्नान किया। ततः ते तीर्त्वा पारम गताः। ततः फिर, ते वे, तीतरवा तीतरवा मतलब किनारे, तैरकर, तीतरवा मतलब तैरकर, पारम तैरकर नदी के पारम पार, गता गए।
फिर वे तैरकर नदी के पार गए। तदा तेषां नायकः अपृच्छत्। तदा तब तेषां उनके नायक नायक ने अपृच्छत पूछा। तब जो उन बच्चों का नायक था, हेड था, उन्होंने पूछा, अपि सर्वे बालकाः नदीम उत्तीर्णा? अपि, यहाँ पे अपि अपि का मतलब होता है भी, लेकिन जब ये शुरू में आ जाए अपि तो वो क्वेश्चन बन जाता है, एक प्रश्नवाचक बन जाता है। तो क्या पूछ रहे हैं प्रश्न? अपि सर्वे बालकाः नदीम उतर उत्तीर्णा? अपि क्या सर्वे बालकाः सभी बालकों ने नदीम नदी उत्तीर्ण पार कर ली है? नायक क्या पूछ रहा है, क्या सभी बालकों ने नदी पार कर ली है? तदा कश्चित बालकः अगणयत। तब तदा तब कश्चित किसी बालक बालक ने अगिनियत मतलब कि इस प्रकार गिनती की। तब किसी बालक ने इस प्रकार गिनती की। एक द्वौ त्रये चत्वारे पंच षट् सप्त अष्टौ नव इति। तब उनमें से एक बच्चा निकला तो उसने गिनती की, सारे बच्चों की गिनती की। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ इति, इस प्रकार नौ तक गिना। स स्वम न अगिणयत। स उसने स्वम अपने आप को न नहीं अगिणयत गिना, उसने अपने आप को नहीं गिना। अतः स अवदत्, अतः वह बोला, स वह अवदत् बोला, अतः वह बोला, नव एव सन्ति, नौ ही है। वह बोला नव नौ एव ही संति हैं, नौ ही। अब वो गिनती करके कहता है कि नौ ही बालक हैं।
दशमः न अस्ति, दशमः दसवां, न नहीं, अस्ति है, दस नहीं है। अपरे अपि बालकैः पुनः अन्यान् बालकान् अगिण्यत। अपरे दूसरे, अपरे मतलब दूसरे, अपि भी, बालक बालक, पुनः फिर से, अन्यान दोबारा, या अन्यान अन्य, बालकान बालकों को, अगिन्यत गिना। अब उनमें से दूसरा लड़का आया, उसने भी अपने दूसरे लड़के ने, दूसरे ने भी उन बालकों को फिर से गिनती करनी शुरू कर दी, गिना। तदा अपि नव एव आसन। तदा तब भी नव नौ एव ही आसन थे, तब भी नौ ही थे। तब दूसरा लड़का आया, गिनने लगा गिनती सबकी, तब भी क्या निकले, नौ ही थे। अतः ते निश्चितम अकुर्वन् यत् दशमे नधा मग्ने। अतः ते उन्होंने निश्चयम निश्चय किया, कुर्वन अकुर्वन मतलब किया, कि यत कि दसवां, जो उनमें से दसवां बच्चा था, नधाम मग्न, नधाम मतलब नदी में, मग्न डूब गया है। अतः उन्होंने यह निश्चय कर लिया कि जो हम में दसवां था वो नदी में डूब गया है। ते दुखिताः तूष्णीम अतितिष्ठन्। ते वे सब दुखिता दुखी होकर तूष्णीम चुपचाप अतिष्ठन बैठ गए। वे सब दुखी होकर चुपचाप बैठ गए। एक बार फिर से देख लीजिए। तदा कश्चित बालकः अगिन्यत, तब उनमें से किसी बालक ने गिनती की। एक एक, द्वे दो, त्रय तीन, चत्वारि चार, पंच पाँच, षट् छः, सप्त सात, अष्टौ आठ, नव नौ इति। इस प्रकार उन्होंने गिनती नौ तक गिनती की। स स्वयं न अगिन्यत, उसने अपने आप को नहीं गिना। अतः स अवदत्, अतः वह बोला, नव एव इस संति, नौ ही है।
दशमे न अस्ति, दस नहीं है। अपरे अपि बालक पुनः अन्यान बालकान अगिन्यत। दूसरे बालक ने भी दोबारा अन्य बालकों को ही गिना। तदा अपि नव एवासन, तब भी नौ ही बालक आए। अतः ते निश्चयम अकुर्वन्, अतः उन्होंने यह निश्चय कर लिया कि दशम नदा मग्न, कि जो दसवां बच्चा है वो नदी में डूब गया। ते दुखिता तूष्णीम अतिष्ठन, वे दुखी होकर चुपचाप बैठ गए। आगे देखिए, तदा कश्चित् पथिक तत्र आगच्छत्। तदा तभी कश्चित् कोई पथिक पथिक तत्र वहाँ आगच्छत आया। तब वहाँ पर कोई पथिक, पथिक होता है राहगीर, चलता हुआ कोई राहगीर रास्ते में आया, वहाँ उनको देखकर वो राहगीर वहाँ पे आया। स तान बालकान दुखितान दृष्ट्वा अपृच्छत। स वह उसने तान उन बालकान बालकों को दुखितान दुखी दृष्ट्वा देखकर अपृच्छत पूछा, बालकाः हे बालकों, युष्माकं दुःखस्य कारणं किम्? युष्माकं तुम्हारे दुखस्य दुख का कारणम कारण किम क्या है? कि हे बालकों तुम्हारे दुख का क्या कारण है? बालकान नायके बालकानां नायके अकथयत। बालकों के नायक नायक ने अकथयत कहा, वयं दश बालका स्नातुम् आगतः। वयं हम सब दस दस बालक बालक स्नातुम स्नान के लिए आगताः आए थे। हम दस बालक स्नान के लिए आए थे। इदानीं नव एव स्म। इदानीम इस समय नव नौ एव ही हैं।
इस समय नौ ही हैं। एक नधा मग्न इति। एक नधाम नदी में मग्न डूब गया है। एक बार फिर देख लीजिए। तदा कश्चित् पथिक तत्र आगच्छत्। तब कोई पथिक वहाँ आ गया। स तान बालकान दुखितान दृष्ट्वा अपृच्छत्। वह उन बालकों को दुखी देखकर अपृच्छत् पूछा, पूछने लगा। बालकः, हे बालको, युष्माकं दुःखस्य कारणं किम्? तुम्हारे दुख का क्या कारण है? बालकान नायक अकथयत। बालकों के नायक ने कहा, वयं दश बालका स्नातुम आगताः। हम दस बालक स्नान करने के लिए आए थे। इदानीं नौ एव समय, अब नौ ही हैं। इदानीं मतलब इस समय नौ ही है। एक नदा मग्न, एक नदी में डूब गया है। आगे चलिए। पथिके तान अगणयत। पथिक ने तान उन्हें अगणित गिना। पथिक ने उन्हें गिना। तत्र दश बालकाः एव आसन्न। तत्र वहाँ दश दस बालकाः बालक ही थे। वहाँ दस बालक ही थे। स नायकम आदिशत त्वं बालकान गणय। स उसने नायकम नायक को आदिशत आदेश दिया, त्वम कि तुम बालकान बालकों को गणिये गिनो। उसने नायक को आदेश दिया कि तुम बालकों को गिनो। स तु नव बालकान एव गिनयत। स उसने, तू उसने तो नव नौ बालकान बालक ही अगिनयत गिने। उसने तो नौ बालक ही गिने। तथा पथिक अवदत। तथा तब पथिक पथिक ने अवदत बोला, दशमे त्वम् असि इति। दसवें तुम ही हो।
इसी के आधार पर पाठ का शीर्षक है, दसवें तुम ही हो। तत्श्रुत्वा पृहष्टा भूत्वा सर्वे गृहं गच्छन् अगच्छन्। तत् वह सुनकर सब पृहष्टा खुश होकर सर्वे सभी गृहम अगच्छन् घर चले गए। एक बार फिर देख लीजिए। पथिके तान अगिणयत। पथिक ने कहा, पथिक ने उन्हें गिना। तत्र दश बालका एवासन। वहाँ दस बालक ही थे। स नायकम आदिशत त्वं बालकान गण्य। उसने नायक को आदेश दिया कि तुम बालकों को गिनो। स तु नौ बालकान एव अगिन्यत। उसने तो नौ बालक ही गिने। तदा पथिके अवदत्, तब पथिक बोला, दशमे त्वम् असि इति। दसवें तुम ही हो। तत्श्रुत्वा परिहाष्टा, यह सुनकर सब खुश होकर गृहम अगच्छन्, घर चले गए। इति पाठ हिंदी अनुवाद समाप्त होता है। आगे शब्द अर्थ देखिए, इस पाठ से संबंधित शब्द अर्थ है। इदानीम, अब, एकदा, एक बार, स्नानाय, नहाने के लिए, निर्मलम, साफ, शीतलम, ठंडा, तीतरवा, तैरकर, नायक, नेता, चिरम, देर तक, उत्तीर्ण, पार किया। तदा, तब, अगिणयत, गिना, स्ना स्नात्वा, नहाकर, अपरे, दूसरा, पुनः, फिर, आसन, थे, नधाम, नदी में, तूष्णीम, चुप या मौन, पथिक, राहगीर, स्नातुम, स्नान के लिए, मग्न, डूब गया, पृहष्ठा, आनंदित, श्रुत्वा, सुनकर, इति इति मतलब किसी चीज़ को समाप्ति करनी हो, उदाहरण की समाप्ति का सूचक अव्यय, किसी का डी एंड करना हो, इति। अब इस पाठ से संबंधित अभ्यास देखिए।
उच्चारण कुरुत, उच्चारण करना आपने पुल्लिंगे, स्त्रीलिंगे और नपुंसकलिंग में। एक एकाः एकम, द्वौ द्वे द्वे, त्रय तिस्त्र त्रीणि, चत्वार चतस्र चत्वारि, पंच पंच पंच। अब जो पंच है वो पुल्लिंग में भी यही रहता है, स्त्रीलिंग में भी और नपुंसकलिंग में। ऐसे ही षट, सप्त और अष्ट में कोई परिवर्तन नहीं होता। नव, दश इसमें भी। प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। अब प्रश्नों के उत्तर लिखने आपने। कति बालका स्नानाय अगच्छन्। कति कितने, बालकाः बालक, स्नानाय स्नान करने के लिए, आगच्छन् गए। स्नान करने के लिए कितने बालक गए थे? दश बालकाः। दश बालकाः स्नानाय आगच्छन्। ते स्नानाय कुत्र अगच्छन्। वे स्नान करने के लिए कहाँ गए? कहाँ गए थे वो स्नान करने के लिए? नदी में, नदी पर। ते स्नानाय नदीम, कुत्र कहाँ कहाँ गए थे? नदीम आगच्छन्। ते कम निश्चयम अकुर्वन्। ते कम निश्चयम अकुर्वन्। तो उन्होंने क्या निश्चय किया था? ते निश्चयम अकुर्वन् यत् दशमे नदा मग्ने। उन्होंने ये निश्चय किया, निश्चित किया कि दसवां नदी में डूब गया। मार्गे कै अगच्छत। मार्ग में कौन आ, मार्ग से कौन आ रहा था? मार्गे पथिक अगच्छत, एक मुसाफिर जा रहा था, राहगीर। पथिक किम अवदत्, मुसाफिर ने क्या कहा? पथिक अवदत् दशमे त्वम् असि। पथिक ने कहा कि दसवीं तुम ही हो। आगे देखिए, अब देखिए, सही और गलत, शुद्ध और अशुद्ध दिया गया है। जो शुद्ध हो तो उसको राइट का साइन लगाना है और जो अशुद्ध है उसे गलत का, रॉन्ग का, क्रॉस का साइन लगाना है। दस बालका स्नानाय अगच्छन्। दस बालक स्नान करने के लिए आए थे। हाँ जी, आए थे, राइट। सर्वे वाटिकायाम अभ्रमण। सभी बाग में घूम रहे थे वाटिका में? नहीं। ते वस्तुतः नव बालका एव आसन। वे वास्तव में नौ बालक ही थे? नहीं। बालक स्वयं न अगिन्यत। क्या बालक ने अपने आप को नहीं गिना था? हाँ जी, नहीं गिना था, यस। एक बालक नदा मग्न। क्या एक बालक नदी में मग्न डूब गया था? नहीं। ते सुखिताम तुष्णिम अतिष्ठन। वे सुखपूर्वक चुपचाप बैठ गए थे? नहीं, वे दुखी होकर चुपचाप बैठ गए थे। कोऽपि पथिक न आगच्छत्। कोई भी मुसाफिर नहीं आया था? नहीं आया था। नायक अवदत्। दशमे त्वम् असि इति। नायक ने कहा, क्या नायक ने कहा था कि दसवें तुम ही हो? नहीं, किसने कहा था? पथिक ने। ते सर्वे प्रिहाष्टा भूत्वा गृहम् अगच्छन्। वे सभी सुखपूर्वक घर पे आ गए थे। हाँ जी, यस। मंजुषात शब्दान चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषा में अब जो शब्द दिए गए हैं उनको देखकर रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। देखिए पहला, दे बालकः। अब देखिए जो मंजूषा में शब्द दिए गए हैं, गणित्वा मतलब गिना, श्रुत्वा, अब जिसमें देखो त्वा प्रत्यय दिया गया है, इत्वा प्रत्यय, जैसे गणित्वा, श्रुत्वा, दृष्ट्वा, कृत्वा, गृहीत्वा, नृत्वा, नित्वा, इत्वा का अर्थ होता है कर, करा कर। जब ये क्रिया के साथ लग जाता है तो उसका मतलब है देख कर, जैसे कत्वा कर कर, श्रुत्वा सुनकर, तुवा का मतलब होता है कर। और जब ये क्रिया के साथ मिलकर क्या बन जाता है, जैसे पट के साथ पठित्वा, श्रु, श्रु के साथ श्रुत्वा, दृश्य के साथ दृष्टवा, क्री के साथ कृत्वा, घृत्वा, नृत्वा, गणित्वा, गणित्वा गिनकर, श्रुत्वा सुनकर, दृष्टवा देखकर, कृत्वा कर कर, गृत्वा तीर्त्वा तैरकर। इसी तरह हमने इस शब्द में इस पार्ट में ये नया शब्द सुना है, इत्वा। इत्वा का मतलब होता है कर। अब देखिए, मंजूषा के शब्द फिलअप्स रिक्त स्थान में बैठते हैं। ते बालकाः डैश नधा उत्तीर्णा। ते वे सब बालक डैश नदी में से उत्तीर्णा पार करके तैर मतलब कि नदी में क्या कर रहे थे वो? तीर्थवा। तैर कर उत्तीर्णा वापस आ गए। पथिके बालकान दुखितान डैश अपृच्छत। पथिके, पथिक ने बालकन बालकों को दुखितान दुखी डैश अपृच्छत। क्या दुखी? दुखी देखकर। देखकर की क्या होगी Sanskrit? दृष्टवा। दुखी देखकर अपृच्छत पूछा। पुस्तकानि डैश विद्यालयं गच्छ। पुस्तकें डैश विद्यालयम विद्यालय में पुस्तकें क्या करते हैं? ले जाकर। पुस्तकानि गृहीत्वा विद्यालयं गच्छ। पुस्तकें लेकर विद्यालय जाओ। पथिकस्य वचनं डैश सर्वे प्रमुदिताः गृहम् अगच्छन्। पथिकस्य मुसाफिर के वचनम वचनों को डैश सर्वे सभी प्रमुदिताः प्रसन्न गृहम प्रसन्न होकर गृहम अगच्छन् घर चले गए। पथिक के वचन सुनकर सुनकर की Sanskrit होती है श्रुत्वा। पथिक बालकान डैश अकथयत दशमे त्वम् असि। नागरिक ने, मुसाफिर ने बालकान, बालकों को डैश अकथयत कहा, दशम त्वम असि, दसवें तुम ही हो। कब कहा था पथिक ने? बालकों को गिनकर गिनकर की होती है गणयित्वा। मोहन कार्यम डैश गृहम आगच्छ, गृहम गच्छति। मोहन कार्यम, मोहन कार्य को गृहम घर गच्छति, घर आ ले गया मतलब कार्य को करने के लिए कृत्वा। मोहन कार्य को करके घर गया।
आगे देखिए, चित्राणि दृष्ट्वा संख्यम संख्या लिखत। अब चित्र को देखकर उसको गिनकर संख्या लिखनी है आपको Sanskrit में, ये कितने हैं। देखिए Sanskrit में हम कैसे गिनते हैं, एक, द्वौ, त्रय, चत्वार, पंच, षट, सप्त, अष्ट। क्या ये कंदुकानी, अष्ट कंदुकानी। अब ये क्या है, तीन, एक दो तीन, तीन की हिंदी होती है तिस्त्र। अब ये स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग है तो तिस्त्र, तिस्त्र चटका, पुल्लिंग होता तो त्रय। अभी एक पुस्तक है तो एकम पुस्तकम। दो मयूर है, दो, दो मोर है तो द्वौ, द्वौ मयूरौ। आगे देखिए, अब दो लड़कियां हैं, ये स्त्रीलिंग है तो द्वे, पुल्लिंग था तो द्वौ, द्वे बालके। अब ये क्या है, ताला। कितने हैं ये, छः। छः की Sanskrit होती है षट, षट ताला। आगे देखिए, एक दो, अब ये है पांच, पांच को कहते हैं पंच, पंच कबूतर, कबूतर कहते हैं कपोता, पंच कपोता। अब ये है दस, दस पत्ते हैं तो दश पत्राणि, दश पत्राणि। अब ये लेसन हमारा यहीं पे समाप्त हो रहा है। अब अगले लेसन के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। तो अगले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और इस पार्ट के से संबंधित कोई भी आपको क्वेरीज है तो हमारे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना। तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर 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 कीजिए, ताकि हम अगले वीडियो आपके पास अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। तो हम हमारा नवी Nageen, Nageen Digital Learning channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और किसी भी, अ, किसी भी क्लास की आप इसमें, इस चैनल पे आप किसी भी क्लास के किसी भी सिलेबस को आसानी से पा सकते हैं। धन्यवाद। अगर आपको किसी भी क्लास की किसी भी सब्जेक्ट की वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में डालिए, तो हम आपको हर सब्जेक्ट की हर क्लास की वीडियो आप तक प्रोवाइड कराएंगे। आप कम-, कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर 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 कीजिए।